जय हिंद साथियों, नमस्ते, वंदे मातरम। आप सभी देख रहे हैं समाधान स्टडी और आप सभी का समाधान स्टडी परिवार में स्वागत है। साथियों, काफ़ी कन्फ्यूज़न आपके मन में क्रिएट हो रहा होगा कि pnst की जो काउंसलिंग हो रही है, तो अभी वर्तमान में काउंसलिंग जो हो रही है dme की काउंसलिंग हो रही है। अब काफ़ी बच्चे इस इंतज़ार में लगे हैं कि डीएचएस की काउंसलिंग होगी, तो आप सभी से मैं जो है कहना चाहूँगा, ठीक है, सभी विद्यार्थी ऑलमोस्ट जो है समाधान स्टडी आपको एक जो है बेहतरीन एजुकेशन, बेहतरीन अपडेट और सबसे लेटेस्ट जानकारी प्रोवाइड करता है। तो आप सभी को बता दूं मैं, डीएचएस की काउंसलिंग नहीं होने वाली है। ठीक है साथियों, क्या कहा मैंने, डीएचएस की काउंसलिंग नहीं होने वाली है। रीजन के साथ, प्रूफ के साथ मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, अब जो है आप सभी से कहना चाहूँगा कि जिन साथियों ने, जिन विद्यार्थियों ने काउंसलिंग में पार्टिसिपेट नहीं किया है, क्योंकि दो दिन हमारे पास बचे हुए हैं काउंसलिंग में पार्टिसिपेट के लिए, जिन भी साथियों ने काफ़ी अच्छे मार्क्स लाए हैं, काफ़ी जो है ठीक ही मार्क्स लाए हैं, तो वह पार्टिसिपेट कर सकता है। आपका bsc nursing dme के थ्रू ही होने वाला है। ओके साथियों, डीएचएस आपका जो एग्ज़ाम हुआ था वहाँ पर डीएचएस का जिक्र नहीं था, तो आप लोग जो है गवर्नमेंट पर क्लेम भी नहीं कर पाएंगे। तो चलिए सारा जानकारी मैं आपको बताऊंगा, आप लोग बने रहिए पूरा अंत तक वीडियो को, आपको समझ में आ जाएगा। देखिए साथियों, PNST exam pre nursing selection test, ये जो रूल बुक है आपका 2021 का है। तो मैं आप सभी से कहना चाहूँगा, ठीक है, आप इतने तो जो है मैच्योर हो चुके हैं कि आप लोग खुद भी थोड़ी अपडेट देख सकते हैं। प्री नर्सिंग सिलेक्शन टेस्ट 2021, साथियों आप लोग 2020 का रूल बुक उठा लीजिए, 2019 का रूल बुक उठा लीजिए, ओके, और अभी वर्तमान में 2022 का रूल बुक उठा लीजिए। तो उन सभी साथियों से कहना चाहूँगा कि वहाँ पर साफ साफ रूल बुक में ही लिखा हुआ है डीएचएस की सीटों के बारे में। परंतु जब 2021 के फॉर्म आए थे तो यहाँ पर कोई भी डीएचएस की सीटों का जिक्र नहीं किया था, ओनली जिक्र हुआ था डीएमई के सीटों का। तो साथियों, ना ही आप लोग जो है गवर्नमेंट पर क्लेम कर सकते हैं, ना ही जो है याचिका दायर कर सकते। तो ये जो आपकी भर्ती होगी ये टोटली आपकी डीएमई पर भर्ती होगी। मैं आपको रूल बुक पूरा दिखा रहा हूँ, ठीक है साथियों। ये जो रूल बुक है आपका ओनली ओनली जो है डीएमई के लिए आया है। देखिए डीएमई का मतलब होता है जो है director of medical education Madhya Pradesh. तो ओनली आपकी जो सीटों, मतलब जो 2022 की जो है 21 की जो भर्ती हुई थी, मतलब जो फॉर्म आए थे वो ओनली और ओनली आपके डीएमई के ही फॉर्म आए थे। ठीक है साथियों, डीएचएस के फॉर्म नहीं आए थे। अब सर ये फॉर्म तो नहीं आए थे, तो बच्चों आप सभी को बता दूं कि जो आपका दो हज़ार इक्कीस वाले फॉर्म जो है जिसमें 500 मान के चलिए दस या 20 या 40 सीटें होती है और 2022 की मान लीजिए दो आपका कितनी 540 सीटें, तो 1080 सीटें। तो साथियों इस बार ये 2022 है, तो इस बार आपकी 1050 सीटें इन्हीं को जो है ऐड करके हुई हैं। तो मैं आप सभी से कहना चाहूँगा जिन कैंडिडेट ने जो है पार्टिसिपेट नहीं किया हो काउंसलिंग में, काउंसलिंग नहीं करवा रहा होगा या फिर आप लोग इंतज़ार कर रहे हैं, तो साथियों मैं पुनः कहना चाहूँगा कि आपकी डीएचएस की काउंसलिंग नहीं होगी। फिर आप लोग ये ना बोलिएगा कि हमने सर इंतज़ार किया है, ठीक है। तो इसलिए मैंने ये वीडियो प्रोवाइड कर दिया है क्योंकि दो दिन बचे हैं, एक बार किसी का नाम आ गया पुनः उसका नाम नहीं आएगा। और ठीक है, अगर एक बार आपने चॉइस फिलिंग काउंसलिंग नहीं करवाया है तो पुनः भी आप लोग चॉइस फिलिंग काउंसलिंग नहीं करवा पाएंगे, ठीक है साथियों। तो आप लोग बने रहिए, इनकेस कुछ भी क्वेरीज आती है आपको तो यहाँ पर मुझसे टेलीग्राम से मैसेज कर सकते हैं समाधान स्टडी नाम से, इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं समाधान स्टडी नाम से, आप लोग यूट्यूब के कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स कर सकते हैं, ठीक है साथियों। तो इतनी सारी फैसिलिटीज़ आपको प्रोवाइड कर सक की जा की गई है, ठीक है। मैं आपको पूरा रूल बुक बता दूं, आप लोग इसको मैं टेलीग्राम पर अपलोड भी कर दूंगा, आप लोग देख लीजिए। ओनली और ओनली जिक्र है आपके डीएमई के सीटों के बारे में, डीएचएस के सीटों के बारे में इसमें कोई जिक्र नहीं किया है। वह अन्यथा आप लोग पुराने रूल बुक भी देख सकते हैं, उसमें आपका डीएचएस के सीटों का जिक्र किया है, इसलिए वहाँ पर काउंसलिंग हुई है। यहाँ पर कोई जिक्र नहीं किया है, इसलिए काउंसलिंग नहीं होगी। मैं आपको पुनः बता दूँ साथियों। तो चलिए मिलते हैं अब नए अपडेट के साथ। अब पूरा डाउट आपका क्लियर हो चुका होगा, ठीक है साथियों। चलिए, जय हिंद, वंदे मातरम।